एरक्राफ्ट केरियर में इतना छोटा रनवे होता है फिर भी फाइटर जेट इस पर लैंडिंग कैसे करते हैं चलिए जानते हैं एरक्राफ्ट केरियर में काफी सारी तारों को बान कर रखा जाता है और फाइटर जेट के पीछे एक हुक लगा होता है लैंडिंग करते समय पाइलिट फाइटर जेट की रफतार को काफी तेज़ कर देते हैं क्योंकि अगर जेट से लगा तार हुक से ना मिल पाए तो वापस से टेक आउफ करने में आसानी हो कई बार लैंडिंग करते समय काफी भारी नुकसान भी हो जाता है जिससे बचने के लिए यह है अमेरिका का F-35 फाइटर जेट एरक्राफ जो की वर्टिकल लैंडिंग के साथ वर्टिकल टेक आउफ भी कर सकता है जिसका कारण है इसके एक्सास पर लगे तीन गेर जो की इसे 3D रोटेशन देते हैं और इसके बीच में काफी दमदार फैन लगा होता है जिसकी मदद से यह वर्टिकल लैंडिंग और वर्टिकल टेक आउफ काफी अराम से कर सकता है और इसकी टॉप स्पीड 2000 किलो मीटर पर आवर जाती है मतलब साउंड के स्पीड से भी जादा तेज अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें